हाय बच्चों, how are you. चलिए देखते हैं, आज हम लोग बात करने वाले हैं nephron के बारे में। What is nephron? Nephron क्या है, इसका structure क्या है, इसका फंक्शन क्या है, ये किस काम में आता है, क्या है ये, इसके बारे में हम लोग डिटेल से बात करेंगे। हालांकि इस छोटे से वीडियो में हम लोग ओनली इसके structure के बारे में बात करेंगे, देखते हैं क्या है। देखिए, हमारा excretory system, उत्सर्जन तंत्र क्या होता है, हमारे शरीर से जो होता है वेस्ट मटेरियल्स को शरीर से बाहर करना क्या है हमारा उत्सर्जन तंत्र इसमें काम करता है। उत्सर्जन तंत्र में आपका जो मुख्य रूप से जो आर्गन होता है क्या होता है, kidney, वृक्क। अब उसी में, उसी के थ्रू हम देखते हैं nephron क्या है। ये nephron क्या है, nephron is the basic functional unit of kidney. अगर आपसे पूछा जाए कि nephron क्या है, nephron की kidney की वृक्क की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है। मतलब इसका मतलब ये है कि अगर kidney है, kidney किससे मिलके बना होगा बताइए, nephron से। और आपके बॉडी में कितनी kidney पाई जाती हैं, दो kidney पाई जाती हैं, एक लेफ्ट साइड में फिक्स होती है, राइट साइड में। और प्रत्येक kidney में, each kidney contains one million of nephrons. प्रत्येक kidney में एक मिलियन nephron होते हैं। समझ में आया? तो इसका मतलब अब उसमें से एक nephron के structure के बारे में हम लोग देखेंगे क्या है। ठीक, अब देखते हैं जो nephron होता है वो कुछ इस तरह का आपका structure होता है। ठीक, इसके structure में दो मेजर पार्ट होते हैं, एक ट्यूब्यूल्स होती हैं, ठीक, और इसका एक पार्ट होता है कार्पसिल्स। आप देखते हैं यहाँ पे क्या होता है, ये दो पार्ट से मिलके बना होता है। इसमें अलग-अलग हम धीरे-धीरे आपको यहाँ पे दिखाते हैं, आप लोग इसका structure देखिए। देखिए यहाँ पे आपको जो ये बड़ा structure हेड जैसा आपको दिख रहा है, ठीक, इसको बोलते हैं bowman's capsule. क्या बोलते हैं, bowman's capsule. ये आपको सबसे बड़ा, सबसे वाइडर पार्ट दिख रहा है। इसमें आप देखेंगे इसमें आर्टरीज, आर्टरीज, आर्टरीज निकली होती हैं। तो एक यहाँ से आती है आर्टरीज, इसका नाम होता है Afferent arteriole. ऐसे आना ना, ऐसे यहाँ पे आती है, यहाँ पे आती है अंदर, और यहाँ पे उसके बाद जाके क्वाइल हो जाती है। क्या हो जाती है, क्वाइल हो जाती है, कुंडली के जैसे यहाँ पे ये संरचना बना लेती है। उसके बाद ये जाके यहाँ से बाहर से निकलती है, यहाँ से निकलती है, ठीक। ये जो यहाँ से आती है इसका नाम होता है Afferent arteriole, यहाँ ए से स्टार्ट होता है इस, ठीक। उसके बाद ये जब ये निकलती है तो इसका नाम होता है इफरेंट आर्टेरियोल, ये ई से स्टार्ट होता है, इसको आप लोग ध्यान देंगे, ठीक। Afferent arteriole क्या होती है, ये bowman's capsule में ये अंदर की ओर ये ब्लड को लाती है, ठीक। उसके बाद ये क्वाइल होके यहाँ पे देखिए कुंडलित होके ये बाहर निकलती है यहाँ से, इसका नाम हो जाता है इफरेंट आर्टेरियोल, ठीक। अब ये इफरेंट आर्टेरियोल जो होती है ये यहाँ से जाके ये पूरे nephron में ये एक ऐसे कैपिलरी का जाल बना लेती है, जिसका नाम होता है पेरीट्यूबुलर कैपिलरी, उसको बोलते हैं, ठीक। तो ये जो Afferent arteriole होती है इसका जो ये डायमीटर होता है ये, ये ज़्यादा होता है किसकी तुलना में, इफरेंट आर्टेरियोल की तुलना में, मतलब ये ज़्यादा चौड़ी होती है, थोड़ा कम चौड़ी होती है। इसको आप लोग ध्यान देंगे, इसका वर्क है, इसका ये जो फॉर्मेशन ऑफ यूरिन होता है, जो यूरिन का फॉर्मेशन, मूत्र का निर्माण कैसे होता है, इसमें इसका बहुत रोल होता है। ये कैसे होता है आप देखेंगे, फिल्ट्रेशन में इसका रोल होगा। तो यहाँ पे आपने देखा, अब इसके, इसके, अ, structure में आपने सबसे पहले क्या देखा, bowman's capsule को देखा, जो कि आपका ये वाइडर पार्ट है। इसमें क्या होती है, एक आर्टेरियोल, एक आर्टरी अंदर आती है जिसका नाम होता है Afferent arteriole, और एक जो बाहर निकलती है इसका नाम होता है इफरेंट आर्टेरियोल, ठीक। उसके बाद ये जो क्वाइल, जो अंदर एक क्वाइल जो बनाती है, इसका नाम हो जाता है ग्लोमेरुलस। क्या हो जाता है, ग्लोमेरुलस। इसका मतलब आप पूछेंगे, अगर आपसे कोई पूछता है कि what is glomerulus क्या है, तो क्या बताएंगे आप, glomerulus is the coiled structure of afferent arteriole, ठीक। ये यहाँ पे ग्लोमेरुलस बना लेता है, ठीक, इसका नाम हो जाता है ग्लोमेरुलस। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे इसके structure में, ये यहाँ से bowman's capsule से होते हुए एक, एक छोटी सी जो पहला आपको ये, ये क्वाइल जैसी संरचना, थोड़ी सी घूमी हुई संरचना दिख रही है, इसका नाम एक कन्वोल्यूटेड है ना, कुंडलित है, हिंदी में इसको बोलते हैं कुंडलित, हल्का सा। तो ये पहले है, इसका नाम होता है proximal. क्या हो गया, proximal, proximal convoluted tubule. इसको शॉर्ट में आप बोलते हैं पीसीटी। क्या बोलते हैं, पीसीटी, ठीक। ये यहाँ पे bowman's capsule से जो पहला जो पार्ट होता है, एंटीरियर पार्ट होता है, उसका नाम होता है proximal convoluted tubule, PCT. उसके बाद ये जो पीसीटी से नीचे वाला जो पार्ट होता है, यहाँ से जो स्टार्ट होता है, यू जैसा जो पार्ट होता है, ये आपका यू जैसा जो पार्ट है इंग्लिश लेटर के, इसको बोलते हैं loop of henley. क्या बोलते हैं, loop of henley, Henle का लूप, ठीक। ये यू के आकार का है ना, देखिए ये loop of henle जो नीचे आ रहा है, जो नीचे की तरफ structure है, ठीक, ये क्या हो गया, ये डिसेंडिंग, डिसेंडिंग मतलब नीचे आ रहा है ना, इसका नाम हो गया डिसेंडिंग loop of henle. और जो ऊपर की तरफ जा रहा होता है उसका नाम होता है एसेंडिंग loop of henle, ठीक। ये आपका पूरा loop of henle वाला पार्ट हो गया। उसके बाद ये loop of henle का पार्ट जहाँ पे ख़त्म होता है उसके बाद जो इसका पार्ट होता है इसका नाम हो जाता है क्या, डीसीटी, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। ये क्या था, पीसीटी। क्या था, पीसीटी। ये पहले था ना, proximal था, मतलब इससे, इससे पहले है ना, इससे पहले जुड़ा हुआ था ये proximal. और डिस्टल मतलब होता है दूर, तो इससे दूर जुड़ा हुआ जो पार्ट होता है इसका नाम हो जाता है डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। समझ में आया? तो अभी तक आपने क्या देखा इसमें, इसके पार्ट में आपने देखा nephron के structure में bowman's capsule देखा, उसके नीचे क्या हुआ proximal वाला पार्ट, इसको बोलते हैं पीसीटी, proximal convoluted tubule. उसके बाद नीचे जब आप आते हैं डिसेंडिंग loop of henle, ये एसेंडिंग loop of henle, मतलब आप सीधा बोले तो क्या है structure, you जैसी loop of henle, hair pin जैसी संरचना है ना, बाल में जो पिन लगाई जाती है उसके जैसी संरचना है, क्या है loop of henle. उसके बाद ये लास्ट में ये ज-, इससे जो ये पार्ट यहाँ पे आपको दिख रहा है इसका नाम है क्या, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, डीसीटी, ठीक। ये लास्ट वाला जो पार्ट होता है जो आपको ये दिख रहा है लास्ट वाला, इसका नाम हो जाता है कलेक्टिंग डक्ट। ये कौन सी डक्ट है, कलेक्टिंग डक्ट, सीटी। इसके structure में आपने इतना देखा, ठीक। क्या क्या है बताइए। ये, अ, bowman's capsule होता है, इसमें क्या होता है, Afferent arteriole आती है, ये जाके क्वाइल बना लेती है, क्वाइल बना लेती है, तो इसको क्या, ये इसका नाम हो जाता है ग्लोमेरुलस। ये ग्लोमेरुलस, उसके बाद ये जो आर्टेरियोल बाहर निकलती है इसका नाम Afferent arteriole हो जाता है, ठीक। उसके बाद ये यही, यही जो होता है ना, यही पूरे इसमें ये पेरीट्यूबुलर कैपिलरी ऐसे बना लेती है। अभी हमने इसको, अ, ऐसे कर दिया, आप लोग, अ, पहले से आप लोग बनाए होंगे, बना लीजिएगा। ये मतलब क्या है, ये थ्री डी structure में ये पूरा लपेटे हुए है ये कैपिलरी, कौन सी, Afferent arteriole की, इसका नाम हो जाता है पेरीट्यूबुलर, ठीक, कैपिलरी, ये पूरा लपेट लेती है यहाँ पे। उसके बाद ये आपने इसके structure में क्या क्या देखा बताइए, bowman's capsule हो गया, ठीक है, हो गया, और proximal convoluted tubule हो गया, loop of henle हो गया, डीसीटी हो गया जिसका नाम है डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, और कलेक्टिंग डक्ट। इतनी चीज़ें आपके structure में ये है, किसके, nephron में। Nephron के बारे में अगर आपसे कोई पूछता है कि nephron क्या है, nephron क्या हो गया, kidney की क्या होती है, फंक्शनल यूनिट होती है, kidney की कार्यात्मक इकाई होती है वृक्क की। मतलब इसी से क्या होता है, kidney का काम क्या होता है, यूरिन का फॉर्मेशन करना ना।
जो यूरिन, यूरिन क्या होता है? जो हमारा वेस्ट मटेरियल होता है, जैसे यूरिया होता है या कोई भी भोजन के पचने के पश्चात जो हमारे शरीर में जो होता है, जो उत्सर्जी पदार्थ होते हैं, कुछ यूरिया हो गया, यूरिक एसिड, तमाम इत्यादि जो हैं, ये चीज़ें क्या है, शरीर से बाहर निकालने की प्रक्रिया क्या है, उत्सर्जन तंत्र के द्वारा होती है। तो ये किससे होगा बताइए? ये नेफ्रॉन से। किससे होगा? नेफ्रॉन से। उसके बाद ये, ये आप देखिए, ये इसका स्ट्रक्चर हो गया। ये आप इसको देख लेंगे, इसके फंक्शंस को। इसके फंक्शन क्या है बताइए? ये फॉर्मेशन ऑफ यूरिन है, फॉर्मेशन ऑफ यूरिन है। उसके बाद अब इसके फंक्शन का वीडियो हम अलग से देखेंगे, ठीक। इसको आप बढ़िया से देख लेंगे, ठीक। तब तक के लिए बाय।